जिस तरह से शेर को जंगल का राजा कहा जाता है, ठीक उसी तरह लोग सदियों से इगल को आस्मान का राजा कहते हैं। एक ऐसे राजा जिसके शिकार के मामले में तुनिया फर में अपनी थाक जमा रखी है। आस्मान में मंडरातेस यमदूत का हाव। जंगल पर रहने वाले शेर से लेकर पानी में तेरने वाले मगर बच और यहां तक यहां आस्मान में उड़ने वाले पक्षियों को भी है। और हो भी क्यों ना, एक ऐगल के चंगल से किसी का भी बचना बहुत ही मश्गिल है। आज के इस वीडियो में हम आपको तस ऐसे ही भयानक इगल अटैक्स दिखाएंगे, जिन देखकर आप भी इनके फैन बन जाएंगे। स्टेलर सी इगल अटैक्स किटी वेक बर्ड्स और तभी आसमान में नज़र आता है एक स्टेलर सी इगल, जैसे इसकी नज़र इन पक्षियों पर पड़ती है, वैसे ही आसमान में अपने साड़े 6 फीट लंबे पंखों को फैला कर घूमते हुए शिकार के सही मौकर का इंतजार करने लगता है, और जैसे ही मौकर आता है ये इगल एक पुरेट की तरह नीचे आता है, और उनमें से एक बर्ड को पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन किटी वेक बर्ड को भी इस इगल के बारे में फली भाती पता है, इसलिए जैसे ही वो अपनी तरफ आते हुए इस खत्रे को देखते हैं, वे सब ही बचाओं क लेक साथ बिलकर उड़े लगते हैं, ताकि इगल कंफ्यूस हो जाए, उनकी ये चाल काम आती है, और कुछ देर के लिए ऐसा होता भी है, मगर इगल भी उनकी ये चाला की पकड़ लेता है, और एक किटी वेक पर अपने पंजों से छपटा माता है, इगल की पंजे नुकी की तूरी से भी आसानी से देख सकता है, यारी कि इतने में आप एक के उपर एक करके लगबख छे बुर्ज खलीफा खड़े कर सकते हैं, और इसी पहनी नजर से ये इगल समुदर में तैरते हुए इस साप को देख लेता है, ये साप अपने आप में बहुत खतनाक है, और इसे पंगालेना बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है, वहीं ये इगल हवा के छूंके की तरह आता है, और इस जहरीले साप को ठाकर फराग हो जाता है, आपको बता दें कि समुदरी साप की लंबाई लगबख तीन से पाँच फीट के बीच में है, और इसे संभालना इ उसे मिले जाता है, जा वो से अपने बच्चों के साथ बढ़े मज़े से खाता है, नमबर एट, मार्शल इगल अटाक्स लिजर्ट वैसे तो मार्शल इगल को आफरिका का सबसे बड़ा इगल माना जाता है, मगर एक मौनिटर लिजर्ट के सामने ये जरा सा ही लगता है, उसके पाफजूद भी इस मार्शल एगल ने एक मॉनिटर लिजर्ड मार गिराया है। मॉनिटर लिजर्ड की लंबाई लगबग 8 फीट तक होती है, यानि एक एक आम इनसान से भी ज्यादा। लेकिन इस एगल के सामने उसकी एक नहीं चली, आप इस वीडियो में देख सकते हैं कैसे इस एगल ने इतने विशाल जानवर को अपने पंजों से दबोच रखा है, वहीं मॉनिटर लिजर्ड खुद को बचाने की कुछ नाकाम कोशिश हैं करता तो है, लेकिन एगल उसको ब के लिए है कि इगल दूसरे पक्षियों को मारने से बिलकुल भी नहीं कत्रा था, ऐसा ही कुछ यहां भी होने वाला है, यहां क्रेन पक्षियों का एक बहुत बड़ा सा ग्रोप उड़ता हुआ जा रहा है, और तब ही वहाँ पर दो इगल आ जाते हैं, उन दो इगल को दे एक यंग क्रेन को अपने छुंड से अलग करने में भी खामयाब हो जाते हैं, जैसे ही वह क्रेन अलग होता है, एक इगल बुलिट की तरह आता है, और उसे अपने चोंच से पकड़ लेता है, वैसे तो इगल बहुत सारा बजन लेकर उड़ सकता है, लिए फिर भी इस क्रे जार करने में इसे ज्यादा मेहनत मशक्कत नहीं करने परती, और शायद वो खाने में ज्यादा टेस्टी भी होते होंगे, अब अगर वो बच्चा किसी बकरी का हो, तो बात ही कुछ अलग है, क्योंकि खाना भी ज्यादा, स्वाद में भी अच्छा, यहां इस इगल को आसम गोट से एक दूसरे से अलग हो चुके, जिन में से एक कोई शादेर इगल ने अपने पंजों से पकड़ा और उडान भट लिया, उस भारी शिकार को लेकर उड़ने में भी इस इगल को कुछ भी दिक्कत नहीं हो रही, यह मासूम बक्री, आज इस इगल और इसके पूरे परिवार का खाना बनने वाला है, नमबर फाइव, इगल अटाक लाइन, वैसे तो इगल काफी ज्यादा खतराख है, लेकिन अगर उसका सामना चंगल के राजा शीर से हो जाए, तो क्या होगा, अगर आप सोच रहे हैं कि इगल की हार होगी, तो आप खलत है, क्योंकि इग लड़ने की फिराग में, और जब लड़ाई शिरू होती है, तो मामला 50-50 का दिखाई देता है, लेकिन शेर अपने पंजे की मदद से खुद को डिफेंट कर लेता है, वहीं दूसरी और इगल भी अपनी चोच से बराबर हमला करता है, एक टाइम पर तो शेर भी इगल से पीशे हट जाता है, और जब शेर को लगता है किस से जीतना मुश्किल है, तो अंत में हार मान कर इगल का छोड़ कर वहां से आ जाता है, नमबर फूर, गोल्डन इगल वर्सुज चैक राबिट, गोल्डन इगल, इगल के सबसे खुखार पजातियों में से एक माना जाता ह और इसकी शिकार करने की तकनीक पिला जवाब है, जब ये किसी शिकार को देखते हैं, तो अपने पंक खोल का लगबख 300 किलोमीटर पती घंटे से भी तेज रफतार में उस पर हमला बोल देते हैं, यहाँ पर हम देख सकते हैं, कैसे एक गोल्डन इगल एक जैक राबिट पर हमला करने की फिराक में, हलांकि जैक रैबिट की भी रफतार कुछ कम नहीं होती, और यह लगबख 64 किलोमीटर पती घंटे की स्पीड से खुद को बचाने के लिए भागता है, यह रैबिट छाडियों में से भागते हुए, खुद को बचाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन इगल भी छोडने वालों में से नहीं है, वो इसका पीछा करता है, और सही मौखा देखते ही, इस पर तूट परता है, अपने तेज नाखुनों से, वो रैबिट को जमीन पर ही दबा के रखता है, और वो रैबिट हिल भी नहीं पाता, नम्मो त्री, गोल्टन इग बचाने के लिए दर दर भागना शुरू कर देते हैं, लेकिन शाते रीगल हवा में अपने पंक लहराते हुए, तेजी से इनका पीछा करता है, वहीं दूसरी तरफ हैर भी खुद को बचाने की हर मुम्किन कोशिश में लगा है, लेकिन वो जयाता देता खुद को नहीं ब पूनों से लगबख 10 कोना ज्यादा स्ट्रॉंग होती है, एक गोल्डेन इगल अपने पंजों की पकड़ से लगबख 750 PSI तक का फोर्स लगा सकते हैं, जिकि किसी भी जानवर को बेहाल करने के लिए काफी होता है, नमबर टू, इगल अटाक्स इगल, अब तक तो आप अचली का शिकार करने के फिराक में आया है, लेकिन अलने के लिए, आज इसने अपने शिकार के लिए हलग जगा चुन ली, यहाँ पर दो इगल पहले से ही मौजूद है, जिनका इस पूरे एरिया पर राच चलता है, यह खेला इगल इस बात से अंजान था, कि कोई